चौखट कौन सी लगाएँ घर पे कि उसकी लाइफ भी अच्छी हो और हमें सस्ती भी पड़े। तो आज हम बात करने वाले हैं एमएस की जो चौखट आती है वो लगवानी चाहिए, जहाँ जो वुडन की चौखट आती है, लकड़ी की चौखट होती है वो लगवानी चाहिए, जहाँ आजकल चढ़ी है जापानी चौखट जो वाइट कलर में आपने देखा होगा, जो पत्थरे की चौखट भी बोली जाती है। इन तीनों में से कौन सी बेस्ट है, खर्चा कितना पड़ेगा अगर हम एमएस की लगाएंगे, वुडन की लगाएंगे या जापानी चौखट लगाएंगे। लेकिन सबसे पहले हम वुडन की बात कर लेते हैं। जो वुडन की चौखट होती है उसमें काफ़ी लकड़ियाँ आती हैं, सागवान की आती है, नीम की मिलती है। तो जो मैं बात करने वाला हूं वो मैं बात करूंगा जो हमें लगाना चाहिए फ्रेम, पाँच बाय तीन इंच का हमें फ्रेम लगाना चाहिए। इससे कम का अच्छा भी नहीं दिखता है और पाँच बाय तीन का बहुत है, उससे बड़ा लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम बात करें नीम का, अगर हम लगाते हैं नीम की चौखट लगाते हैं पाँच बाय तीन इंच की, तो वो हमें कुछ लमसम खर्चा पड़ जाता है दो हज़ार रुपये पकड़ के चलिए, पाँच बाय तीन इंच की नीम का खर्चा इतना पड़ जाता है। और दरवाज़ा कौन सा, तीन बाई सात का हम बात कर रहे हैं, तीन बाई सात से छोटा लगवाना चाहिए, मटेरियल अंदर बाहर करने में दिक्कत होती है। तीन बाई सात का बहुत बेस्ट है। तीन बाई सात का अगर दरवाज़ा आपको लगाना है सागवान का, तो पाँच बाई तीन का अगर जो खर्चा पड़ता है वो पड़ जाता है अड़तीस सौ से छियालीस सौ रुपया खर्चा इस समय दो हज़ार तेईस में पड़ जाता है। कितना, अड़तीस सौ से छियालीस सौ रुपया। जो अभी ये कौन से रेट बोल रहा हूँ, जो अभी हमने लगवाए। अड़तीस सौ क्यों बोला, अगर होलसेल लोगे बहुत ज़्यादा हमें मिल जाते हैं कॉन्ट्रैक्टर्स को, लेकिन अगर आप लेने जाओगे पिस्तालीस सौ छियालीस सौ रुपये का आपको मिलेगा। फिर साल और टीक वुड का अगर लेने जाते हो, मैं लास्ट में खर्चा करके बताऊंगा कैसे इसको निकालते हैं, ठीक है, वो मैं आगे बताऊंगा। अगर साल या टीक वुड लेने जाते हो तो उसका जो खर्चा पड़ जाता है वो पड़ जाता है बत्तीस सौ रुपये, बत्तीस सौ रुपये से स्टार्ट हो जाता है पाँच बाई तीन इंच का, और वो आपको इकतालीस सौ रुपये तक पड़ेगा। वो डिपेंड करता है कि कई बार क्या होता है, लकड़ी थोड़ी फटी होती है वो खर्चा थोड़ा कम कर देते हैं, ट्विस्ट हुई होती है थोड़ा कम कर देते हैं। और हमेशा ध्यान देना, वुडन फ्रेम जब भी लगवाने जाओगे आप क्या करना, पुरानी लकड़ी लेना जो सूखी हुई होगी। अगर सूखी हुई लकड़ी नहीं होगी ना वो ट्विस्ट हो जाएगी। ऐसा करना, मिस्त्री को साथ ले जाना, उसको नॉलेज हो, और मिस्त्री पे वही मिस्त्री लेके जाना जिस पे भरोसा हो, नहीं तो वहां वो अपनी सेटिंग कर आएगा और डबल रेट दिलवा के आपको ले आएगा। तो फ्रेम है उसका खर्चा निकाल लेते हैं। लेबर चार्ज इस समय तीन बाई पाँच का अगर आपको बनवाने जाओगे, ठीक है, कोई तीस रुपये आपसे ले लेते हैं, कई जगह बत्तीस भी है, तैंतीस भी है, तीस रुपये पकड़ रहा हूं मैं लेबर चार्ज बनाने के, ठीक है। लकड़ी के जो चार्ज हैं, वुडन कॉस्ट किसकी बात कर रहा हूं मैं, मैं कर रहा हूं साल की बात। अलग अलग लकड़ी का अलग रेट है। एक सौ पैंतीस रुपये स्क्वायर फीट हमारे एरिया में रेट है, आपके एरिया में चालीस भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, तो एक सौ पैंतीस रुपये रेट है। पाँच बाई तीन का फ्रेम है, सिंगल पतवान है, ठीक है, तो पाँच बाई तीन इंच है तो पंद्रह इंच वो हो गया टोटल, ठीक है, समझ रहे हो क्या। सिंगल बात में एक दरवाजा लगेगा, डबल लगेगा तो डबल हो जाएगा वो। तो इसको फीट में कन्वर्ट कर लिया हमने, आ गया एक फीट पच्चीस इंच, मतलब इसको बारह से डिवाइड कर लेना, आप फीट में कन्वर्ट कर लोगे। फिर हमारा जो door है वो है सात फुट ऐसे, सात फुट ऐसे, तीन फुट ऐसे, ठीक है। टोटल कर लेते हैं, सात प्लस सात प्लस तीन, सतारह फुट हो गया हमारा, सतारह फुट ये हो गया। और जो इसका वो था पांच बाई तीन इंच का, वो हो गया वन पॉइंट टू फाइव मतलब इंच, ठीक है, क्लियर। सतारह इंटू एक सौ इसको कर देंगे, स्क्वायर फीट में मिल जाएगा, तो हो गया इक्कीस पॉइंट पच्चीस स्क्वायर फुट हमारा ये फ्रेम बन रहा है। कितना, इक्कीस पॉइंट पच्चीस स्क्वायर फुट। लेबर कॉस्ट हमारा था तीस रुपया, इक्कीस पॉइंट पच्चीस को मल्टीप्लाई कर देंगे तीस से, तो छह सौ सैंतीस रुपये हमारा खर्चा आ गया इसको बनाने का। कितना, छह सौ सैंतीस रुपये। मटेरियल का खर्चा कितना, इक्कीस पॉइंट पच्चीस स्क्वायर फुट है तो एक सौ पैंतीस रेट था लकड़ी का, तो खर्चा आ गया अट्ठाईस छः सौ अड़सठ रुपये। मतलब टोटल हो गया पैंतीस सौ रुपया हमारा इस फ्रेम को अगर लेने जाओगे खर्चा आएगा, लेकिन जीएसटी इसमें नहीं लगे, अठारह परसेंट जीएसटी जोड़ लेना इसमें, ठीक है, मटेरियल पे अठारह परसेंट जीएसटी आपका लग जाएगा, तो कुछ चार हज़ार तक बनता है। मतलब चार पाँच बाई तीन का आ, साल का अगर लोगे तो चार हज़ार रुपया पकड़ के चलो, चार हज़ार रुपये लग जाएगा। डबल पातमान होगा वो थोड़ा महंगा पड़ जाता है। की बात करते हैं आगे, अभी करते हैं एमएस फ्रेम की बात। एमएस फ्रेम जब आप लगाने जाते हो उसमें दो किस्म का देखो रहता है, एंगल वाला भी रहता है और बॉक्स सेक्शन रहती है। आपको लगवानी है बॉक्स सेक्शन, कौन सी बॉक्स सेक्शन? तो जो पैदबान होते मतलब एक देखो एक जो बॉक्स सेक्शन रहेगी, एक में एक तरफ से दरवाजा लगेगा जिसमें जाली वाला दरवाजा नहीं लगता, वो अंदर के कमरे आ गए हमारे। और फिर रहता बाहर का दरवाजा जिसमें हमें जाली वाला दरवाजा भी लगाना होता है और दूसरा दरवाजा भी लगाना है। तो अगर हमें एमएस का फ्रेम लगवाना है तो हमें कितना खर्चा पड़ेगा? देखो सिंगल पादमान का जो रहता है वो अगर एक ही दरवाजा लगेगा जिसको फ्रेम को, तो इसको वेट के हिसाब से किया जाता है, मतलब इसको वेट किया जाता है इसका और उस हिसाब से रेट बनता है इसका। तो अगर हम बात करें आपको जो गॉज यूज़ करना है, सोलह से अठारह गॉज का यूज़ करना है, टाटा स्टील उसको बोल देना मेरे को जिंदल या टाटा स्टील ही चाहिए, वो अच्छा क्वालिटी का, वो जल्दी क्रोजन नहीं पकड़ता, खराब नहीं होता, ठीक है। तो ये चीज़ आपको उसको मेंशन कर देनी है। और अगर हम बात करें लमसम जो इसको वेट के हिसाब से लिया जाता है, तो जो हमारा सिंगल पायदान का रहता है वो बनता है हमारा तीस से बत्तीस केजी का। कितना? तीस से बत्तीस केजी का हमारा दरवाज़ा बनता है, तीन बाय सात फुट का। कितना? तीन बाय सात फुट का पकड़ के चलिए तीस केजी बनता है। और इस समय मार्केट रेट चल रहा है, लगा लो सौ रुपया, कई जगह सौ रुपया है, कई जगह एक सौ पाँच, एक सौ दस, यही रेट चल रहा है। तो हमारा तीन बाई सात का दरवाजा अगर हमारा बन रहा है तीस केजी का, तो हमारा तीन हजार रुपये का लग जाएगा। किसको? सिंगल पायदान को बनाने में तीन हजार रुपया। अगर डाई डबल पायदान बनाना है आपको, मतलब बाहर जाली वाला अंदर दूसरा, या अंदर जाली वाला बाहर दूसरा डोर, जिसमें दो दरवाजे लगते हो, तो वो बनता है कुछ छत्तीस से चालीस केजी तक। कितना? छत्तीस से चालीस केजी आपका वो बनेगा। तो एक सौ सौ रुपया अगर हम रेट पकड़ रहे हैं तो चार हजार रुपया हमारा उसका खर्चा आएगा। तो इस हिसाब से निकाल सकते हो कि एमएस का हमारा खर्चा कितना आने वाला। फिर हम बात करते हैं एमएस की।
सिंगल पतम का हमारा तीन बाई सात का अगर है दरवाज़ा, अप्रॉक्स वेट उसका होता है तीस के जी, क्योंकि वेट के हिसाब से यहाँ मार्केट में मिलता है तो तीस के जी होगा आपका, वहाँ छब्बीस भी हो सकता है, पच्चीस भी हो सकता है, क्योंकि पड़ले कम लगवाओगे या कभी कभार वो कम वेट का आता है, तो ये सब चीज़ें काउंट होती हैं। तो तीस के जी अप्रॉक्स पकड़ के चल रहे हैं जो हमने किया। तो सौ रुपया मेरे यहाँ रेट चल रहा है टाटा का, टाटा के अगर स्ट्रक्चर स्टील लगाते हैं तो तीस इंटू सौ करेंगे तो तीन हज़ार रुपया हमारा सिंगल पतमा का लगेगा। और डबल पतम का अगर हम बता बनाते हैं अप्रॉक्स चालीस के जी का वो आता है, तो चालीस इंटू हंड्रेड कर देंगे, चार हज़ार रुपया उसका खर्चा हमारा आ जाएगा। भी आ जाती है जापानी चौखट के बारे में, जिन लोगों को नहीं पता है इसका मैं पूरा एक्सप्लेन करता हूं आपको है क्या, कितना खर्चा आएगा, फिर मैं आगे वुडन और एमएस का खर्चा निकालूंगा। चौखाड़ जिसे बोलते हैं या जापानी door frame या विंडो फ्रेम है, door का फ्रेम अगर लगवाना है उसमें कितना खर्चा पड़ने वाला है, अगर लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि नई न्यू चीज आई है, क्या हमें महंगी तो नहीं पड़ रही, कहीं आपको बिल बनाते टाइम जो आपका ठेकेदार होगा, दुकानदार होगा, वो आपको बेवकूफ़ तो नहीं बना रहा, मेजरमेंट कैसे करनी है, लगवाना कैसे है और क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी है जब जापानी चौखड़ या door लेना है। देखो दरवाजे का किस तरीके से निकलेगा, पाँच इंच का दरवाजा, पाँच इंच का ये वो है, तीन फुट हमारा लंबाई है दरवाजे की चौड़ाई और लंबाई हाइट उसकी है सात फुट। वैसे ही सात फुट यहाँ है, क्या करना है तीनों को प्लस कर देना है, तीन फुट ये आ गया, सात फुट, सात फुट, ये हो गया हमारा सतारह फुट, कितना सत्रह, और एक सौ पाँच रुपये जैसे मैंने कहा रेट चल रहा है, तो आपको आ गया सत्रह सौ पचासी रुपये का आपका ये लग जाएगा, कितना सत्रह सौ पचासी रुपये। केजी में भी आप कर सकते हो, खिड़की को हो या सौ रुपये किलो के हिसाब से, किलो के हिसाब से करना हो वैसे कर लो, या आप रनिंग फीट के हिसाब से कर लो। बाकी एक चीज़ और ध्यान रखना, जब मार्केट में जाओगे इस पर भी ध्यान देना, क्योंकि ये पाँच इंच की थी, फिर अब इससे बड़ी नौ इंच की भी होती है, तो उनके रेट अलग होते हैं।